हाय बच्चों, मैं हूं हेमंत शर्मा, आपका स्वागत करते हैं यूट्यूब चैनल Paper Hacker पे बच्चों। तो बच्चों देखेंगे आज की इस वीडियो में, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में देखते हैं बच्चों हम आपके लिए क्या लेके आए हैं। आज की इस वीडियो में बच्चों हम आपके लिए लेके आए हैं Bsc का, ठीक है, Bsc 2nd year का physics का बच्चों फर्स्ट पेपर है, physics का फर्स्ट पेपर है बच्चों, जिसमें हम यूनिट जो है वो आपको थर्ड यूनिट करवाने वाले हैं, ठीक है। फर्स्ट और सेकंड यूनिट जो है हमने वीडियो भाग फर्स्ट में फर्स्ट यूनिट और वीडियो भाग सेकंड में सेकंड यूनिट डाली है, ठीक है। अब वो वीडियो वो वीडियो जो है वो हमने जो यूनिट जो है वो बड़ी होने के कारण हमने अलग अलग वीडियो उसकी बनाई है, ठीक है। अब इसमें जो है भाग थर्ड में, वीडियो भाग थर्ड में जो है बच्चों, वीडियो भाग थर्ड में हम आपके लिए सेकंड वो सॉरी थर्ड और फोर्थ यूनिट दोनों एक ही साथ कराने वाले हैं, ठीक है। थर्ड और फोर्थ यूनिट हम दोनों एक ही साथ लाने वाले हैं वीडियो भाग थर्ड में, ठीक है। वीडियो भाग तीन में आपको थर्ड और फोर्थ यूनिट मिलेगी, तो उसको लास्ट तक देखिएगा, वेरी Important Question लेके आए हैं, ठीक है। तो लास्ट तक देखना बिल्कुल ना भूलें बच्चों, वेरी वेरी Important Question है। और बच्चों अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, पैनल पहली बार जुड़े हैं, तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारे आने वाले वीडियोज एंड नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों। और बच्चों इसकी जो है, इसका जो है हमने पीडीएफ जो है बच्चों हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, आप वहां से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पे क्लिक करके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पीडीएफ को डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो बच्चों वेरी वेरी Important Question है और क्लास को जल्दी से शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, ठीक है। तो देखते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे। तो देखते हैं बच्चों हमारा पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे क्या रहने वाला है। पहला क्वेश्चन दिया है, टूरमैलीन क्रिस्टल में से निकलने वाला प्रकाश होता है, तो इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा? इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा दोस्तों? तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, समतल ध्रुवित, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रकाश की अनुप्रस्थ प्रकृति सिद्ध की जा सकती है, तो जल्दी से बताएंगे किससे सिद्ध की जा सकती है। राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, तो ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, ध्रुवण से, ध्रुवण से इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्रुवित प्रकाश के कंपन तथा ध्रुवण तल के बीच कोण होता है, कितना होता है, जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा, जल्दी से बताएंगे बच्चों। तो बच्चों देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बारह रहेगा, 19 डिग्री, 90 डिग्री यानी कि 90 डिग्री, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है, आपकी स्क्रीन पे दिया है, कुछ पदार्थों का वह गुण जिसके कारण वे समतल ध्रुवित प्रकाश के ध्रुवण तल की ध्रुवण तल को घुमा देते हैं, तो इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा, इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर दा, ठीक है, ऑप्टिकल एक्टिविटी कहलाता है, ऑप्टिकल एक्टिविटी कहलाता है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत चुंबकीय तरंगों के संचरण में संचरण की दिशा तथा ध्रुवण तल के बीच कोण होता है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे।
देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर रहेगा, जीरो डिग्री, जीरो डिग्री इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, द्वितीय अर्धकाल जोन का क्षेत्रफल एस टू तथा प्रथम अर्धकाल जोन का क्षेत्रफल एस वन का संबंध है, का संबंध है। तो जल्दी से बताएंगे, जल्दी से राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, जल्दी से जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहेगा, S two equal to S one, S two equal to S one इसका राइट आंसर रहेगा, यानी कि एस टू बराबर एस वन इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हमारा आपकी स्क्रीन पे, कैल्साइट के अपवर्तनांक ओ किरण व ई किरण के बी ई किरण के लिए क्रमशः हैं। तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ one point six five eight comma one point four eight six, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, यानी कि one point six five eight comma one point four eight six ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आठ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, शक्कर तथा शक्कर का घोल है, शक्कर का घोल है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है, शक्कर का घोल है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बाईस का राइट आंसर रहेगा बच्चों, ऑप्शन नंबर बाईस का राइट रहेगा दक्षिणावर्ती घूर्णक, दक्षिणावर्ती घूर्णक इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, पोलेरॉड बनाए जाते हैं, पोलेरॉड बनाए जाते हैं, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से सभी बच्चे बताएंगे। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा वही क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट रहेगा कुनैन आइडोसल्फेट से, कुनैन कुनैन आइडोसल्फेट से इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों, कुनैन आइडोसल्फेट से इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, एक निकॉल प्रिज्म का प्रयोग होता है, एक निकॉल प्रिज्म का प्रयोग होता है, इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, तो जल्दी से बताएंगे बच्चों, सभी बच्चे बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहने वाला है, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहने वाला है। विश्लेषक और ध्रुवक दोनों की तरह, विश्लेषक और ध्रुवक दोनों की तरह इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है दृश्य प्रकाश का घूर्णन कोण अनुक्रमानुपाती होता है। जल्दी से बताएंगे दृश्य प्रकाश का घूर्णन कोण अनुक्रमानुपाती होता है, तो जल्दी से बताएंगे किसके अनुक्रमानुपाती होता है, राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बाईस का राइट आंसर रहेगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बाईस का राइट आंसर रहेगा आई, ठीक है, यानी कि one upon one upon lambda square, one upon lambda square ये हमारा राइट आंसर रहेगा, वन अपॉन लैम्डा स्क्वायर, ठीक है, इसमें गलत दिया है कोई बात नहीं, वन अपॉन लैम्डा स्क्वायर इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक अक्षीय द्विअपवर्तक क्रिस्टल है, एक अक्षीय द्विअपवर्तक क्रिस्टल है, तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से बच्चों बताएंगे, सभी बच्चे राइट आंसर बताएंगे।
तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहने वाला है, कैल्साइट इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रूस्टर के नियम अनुसार, ब्रूस्टर के नियम अनुसार क्या होता है जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर कौन सा रहेगा इसमें, इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है जल्दी से सभी बच्चे बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहेगा, mu equal to tan I P, mu equal to tan I P इसका राइट आंसर रहेगा, mu equal to tan I P इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों, क्या रहेगा? Mu equal to tan I इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? किसी पदार्थ का विशिष्ट ध्रुवण घूर्णन, किसी पदार्थ का विशिष्ट ध्रुवण घूर्णन, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका कौन सा रहने वाला है। देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा, ठीक है, इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है बच्चों, ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर रहने वाला है। उसके ताप व प्रकाश की तरंग दैर्ध्य दोनों पर निर्भर है, ठीक है, ये इसका राइट आंसर रहेगा, ये इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है तारपीन का तेल होता है, तारपीन का तेल होता है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसमें, तारपीन का तेल होता है, जल्दी से राइट आंसर बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहेगा, वामावर्ती घूर्णक, ठीक है, वामावर्ती घूर्णक इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बेवने का, ठीक है, बेवने का प्रतिकारित्र ओ बा ई तरंगों में उत्पन्न कर दे सकता, उत्पन्न कर सकता है, तो इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा? इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर द, किसी भी तरंग दैर्ध्य के लिए कितना भी पथांतर, कितना भी पथांतर, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, चतुर्थांश तरंग पट्टिका से उत्पन्न किया जा सकता है, चतुर्थांक तरंग पट्टिका से उत्पन्न किया जा सकता है, तो इसका राइट आंसर देखेंगे क्या रहने वाला है, इसका राइट आंसर देखेंगे क्या रहने वाला है, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बा, वृत्तीय ध्रुवित प्रकाश, वृत्तीय ध्रुवित प्रकाश इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, दो निकॉल प्रिज्म परस्पर क्रॉस स्थिति में है, इनमें से एक को 60 डिग्री से घुमा देने पर आपतित किरण, आपतित प्रकाश का पारगमित भाग होगा, तो इसमें से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा, इसमें से राइट आंसर कौन सा रहने वाला है जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहेगा, 37.5%, 37.5% इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। तो अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला बच्चों हमारी स्क्रीन पे। जल्दी से लाइक करेंगे क्लास को, क्लास को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें बच्चों, और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, जल्दी से साथ साथ में शेयर भी करते रहें, लाइक भी करते रहें, ठीक है। तो देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, द्वि अपवर्तन, द्वि अपवर्तन में सामान्य रूप से एक आपतित किरण से दो अपवर्तित किरणें प्राप्त होती हैं, तो इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों? बच्चों इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है जल्दी से बताएंगे।
तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर रहेगा। एक अपवर्तित किरण पूर्णतः तथा दूसरी आंशिक ध्रुवित होती है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश का एक पुंज कांच की प्लेट पर 60 डिग्री के कोण पर आपतित होता है तथा परावर्तित प्रकाश पूर्णतः समतल ध्रुवित है, कांच का अपवर्तनांक होगा। तो कांच का अपवर्तनांक होगा कितना होगा जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा बच्चों? बच्चों इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। 1.73 ये इसका राइट आंसर रहेगा, 1.73 इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? एक अर्ध तरंग पट्टिका कलांतर उत्पन्न करती है। एक अर्ध तरंग पट्टिका कलांतर उत्पन्न करती है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है? ऑप्शन नंबर बाद पाई, पाई इसका राइट आंसर रहने वाला है, पाई इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक अक्षीय धनात्मक क्वार्ट्ज क्रिस्टल में, एक अक्षीय धनात्मक क्वार्ट्ज क्रिस्टल में, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या होगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है जल्दी से बताएंगे बच्चों। तो देखेंगे ऑप्शन नंबर आई इसका राइट आंसर रहने वाला है म्यू जीरो, म्यू जीरो से म्यू जीरो छोटा है म्यू ई से, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। सॉरी मी म्यू ओ छोटा है म्यू ई से, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आठ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि समतल ध्रुवित, यदि समतल ध्रुवित प्रकाश चतुर्थांश तरंग पट्टिका पर प्रकाशीय अक्ष से 45 डिग्री का कोण बनाते हुए अभिलंबवन अभिलंबवत आपतित होता है तब निर्गत प्रकाश होगा, तब निर्गत प्रकाश कितना होगा जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है जल्दी से बताएंगे बच्चों, राइट आंसर क्या रहेगा। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बाईस इसका राइट आंसर रहेगा वृत्तीय ध्रुवित, वृत्तीय ध्रुवित इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, बाई क्वार्टर ध्रुवण मापी में प्रयुक्त प्रकाश होता है, प्रयुक्त प्रकाश होता है, तो इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है भाई क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, ऑप्शन नंबर सात हो जाएगा श्वेत प्रकाश इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सात श्वेत प्रकाश इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जब पारदर्शी पदार्थ किसी समतल प्लेट के ऊपर ध्रुवण कोण पर आपतित होता है तब परावर्तित तथा अपवर्तित किरणें होती हैं। तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर दा, ठीक है, परस्पर अभिलंबवत होती हैं, परस्पर अभिलंबवत ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्वनि तरंगों द्वारा इनमें से कौन सी घटना नहीं देखी जाती है? ध्वनि तरंगों द्वारा इनमें से कौन सी घटना नहीं देखी जाती है? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर दा, ठीक है, ऑप्शन नंबर दा इसका राइट आंसर रहेगा ध्रुवण, ध्रुवण इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि प्रकाश का ध्रुवण परावर्तन द्वारा होता है तो परावर्तित तथा पारगमित किरणों के बीच कोण होगा। तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा, इसका राइट आंसर कौन सा होगा जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे।
तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर बा pi upon two, pi upon two इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, चीनी का घोल आपतित प्रकाश के कंपन तल को 30.2 डिग्री घुमा देता है। नली की लंबाई जिसमें घोल भरा है 20 सेंटीमीटर है तथा घोल की सांद्रता 10% है। चीनी के घोल का विशिष्ट घूर्णन होगा। जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा, जल्दी से सभी बच्चे बताएंगे। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो बच्चों क्या रहने वाला है, सर जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे देखेंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आर, ठीक है, छियासठ डिग्री डेसिबल मीटर डेसीमीटर एकांक सांद्रता अपॉन एकांक सांद्रता, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आर, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी तरंगें ध्रुवित नहीं हो सकती, निम्नलिखित में से कौन सी तरंगें ध्रुवित नहीं हो सकती। तो इसमें से राइट आंसर क्या रहेगा जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहेगा। हवा में ध्वनि तरंगे, हवा में ध्वनि तरंगे इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है बच्चों हमारे यहाँ स्क्रीन पे, ध्रुवण तल वह तल होता है जिस तल में, जिस तल में क्या होता है जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, कोई कंपन नहीं होता है, जिस तल में कोई कंपन नहीं होता है, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, द्वितीय ध्रुवित प्रकाश को चतुर्थांश तरंग पट्टिका से गुजारने पर निर्गत प्रकाश होता है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है, समतल ध्रुवित इसका राइट आंसर रहेगा, समतल ध्रुवित इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आठ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्ध तरंग पट्टिका की मोटाई होती है, अर्ध तरंग पट्टिका की मोटाई होती है, तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। <clears throat> तो बच्चों देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, लैम्डा अपॉन टू ब्रैकेट में mu zero mu O minus mu E, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है किसी पदार्थ में प्रकाश का क्रांतिक कोण 45 डिग्री है, ध्रुवण कोण क्या होगा। तो ध्रुवण कोण क्या होगा जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सा पैंतालीस पॉइंट छब्बीस डिग्री ये हमारा राइट आंसर रहेगा, पैंतालीस पॉइंट ट्वेंटी सिक्स डिग्री ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अब अगले आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यूनिट फोर्थ पे, ठीक है। तो हम पहले ही आपको बता चुके हैं कि थर्ड और फोर्थ यूनिट जो है हम एक ही भाग में करवाने वाले हैं, भाग वीडियो भाग थ्री में, वीडियो भाग तीन में हम तीसरी और चौथी यूनिट करवाने वाले हैं, ठीक है। तो देखेंगे इसका पहला क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन दिया है कला संबद्ध लंबाई एल तथा कला संबद्ध समय टी में संबंध है। तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा, इसका राइट आंसर बताएंगे जल्दी से। तो बच्चों देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, L equal to C T, L equal to C T इसका राइट आंसर रहेगा, L equal to C T इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है उद्दीपित उत्सर्जन की दर तथा स्वतः उत्सर्जन की दर की निष्पत्ति होती है, निष्पत्ति होती है इसका जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा होगा इसका राइट आंसर जल्दी से बताएंगे क्या रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है, इसका जो राइट आंसर रहने वाला है क्या है, ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहने वाला है, one upon E H B upon K T minus one, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, सोडियम डी टू रेखा ब्रैकेट में लैम्डा इक्वल टू पांच हजार आठ सौ नब्बे एंगस्ट्रॉम की कला संबद्ध लंबाई दो पॉइंट पांच सेंटीमीटर है, स्पेक्ट्रमी रेखा की अर्ध चौड़ाई होगी। तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसमें से, इसमें से राइट आंसर कौन सा रहने वाला है जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों, इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहने वाला है zero point one four angstrom, zero point one four angstrom ये हमारा राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, वह समय अंतराल जिसके लिए क्षेत्र जावक्रिय रहता है कहलाता है, क्या कहलाता है जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा, ठीक है, इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, संबद्धता काल, संबद्धता काल इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है यदि कला संबद्ध समय ten to power minus eight second है तो कला संबद्ध लंबाई होगी, तो कला संबद्ध लंबाई होगी कितनी होगी जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ तीन सेंटीमीटर होगी, कितनी होगी, तीन सेंटीमीटर होगी, इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, सॉरी तीन मीटर होगी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बा इसका राइट आंसर रहेगा, तीन मीटर होगी, ठीक है, वेरी Important Question है, तीन मीटर होगी, ऑप्शन नंबर बा इसका राइट आंसर रहेगा, ये आ वाला गलत होगा, ऑप्शन नंबर बा इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, गैस लेसर में H E H E minus N E आयनों की निष्पत्ति होती है, तो जल्दी से बताएंगे H E N E minus H E minus N E की आयनों की निष्पत्ति होती है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहेगा, ठीक है, इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा दस अनुपात वन, दस अनुपात वन इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है।
तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, किसी स्पेक्ट्रमी रेखा की शुद्धता होती है, किसी स्पेक्ट्रमी रेखा की शुद्धता होती है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका, जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, Q equal to lambda upon delta lambda, Q equal to lambda upon delta lambda, इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, रूबी लेसर की तरंग दैर्ध्य होती है, रूबी लेसर की तरंग दैर्ध्य होती है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वही क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा, छह हजार नौ सौ तैतालीस एंगस्ट्रॉन, छह हजार नौ सौ तैतालीस एंगस्ट्रॉन इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है, ऑप्शन नंबर सा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, H E N E laser में लेसर से उत्पन्न विकिरणों की तरंगदैर्ध्य होती है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ, तिरसठ सौ अट्ठाईस एंगस्ट्रॉन, ठीक है, छह हजार तीन सौ अट्ठाईस एंगस्ट्रॉन इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यदि यह कहा जाए कि दो ऊर्जा स्तरों के बीच जनसंख्या प्रतिलोमन हुआ है तो कौन सा कथन सही है, तो कौन सा कथन सही है, जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर बताएंगे जल्दी से बच्चों, क्या रहेगा इसका, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। ऊपरी ऊर्जा स्तर की जनसंख्या निम्न ऊर्जा स्तर से अधिक है, ठीक है, ऊपरी ऊर्जा स्तर की जनसंख्या निम्न ऊर्जा स्तर से अधिक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, स्पंदित लेसर है, स्पंदित लेसर है, इसका राइट आंसर क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, रूबी लेसर, रूबी लेसर इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दिया है, H E N E laser होता है, H E N E laser होता है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा, H E N E laser होता है, राइट आंसर इसका क्या रहेगा। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा बच्चों वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, चतुष चतुस्तरीय लेसर, चतुस्तरीय लेसर ये इसका राइट आंसर रहेगा, चतुस्तरीय लेसर इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लेसर पुंज का उपयोग बहुत बड़ी बहुत बड़ी दूरियों को मापने के लिए किया जा सकता है, क्योंकि, क्यों किया जा सकता है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका, क्योंकि ऑप्शन नंबर बाईस का राइट आंसर रहेगा, क्योंकि यह एक दृष्ट, एक दृष्ट होता है, क्योंकि यह एक दृष्ट होता है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, लेसर पुंज नहीं होता है, लेसर पुंज नहीं होता है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर द इसका राइट रहेगा, कला सम, कला असंबद्ध, कला असंबद्ध इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, लेसर का मूल आधार है, लेसर का मूल आधार है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा, इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा उद्दीपित उत्सर्जन, उद्दीपित उत्सर्जन इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है, उद्दीपित उत्सर्जन इसका राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? किसी परमाणु निकाय में मूल अवस्था में N1 परमाणु है तथा उत्तेजित ऊर्जा अवस्था में N2 परमाणु है, तो लेसर क्रिया के लिए आवश्यक है। तो लेसर क्रिया के लिए आवश्यक क्या है? जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर कौन सा रहेगा? राइट आंसर कौन सा रहेगा? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर आ, N1 छोटा है N2 से, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। N1 छोटा है N2 से, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, होलोग्राफी का उपयोग होता है, होलोग्राफी का उपयोग होता है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? होलोग्राफी का उपयोग होता है, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों को क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा त्रिविमीय प्रतिबिंब बनाने के लिए, त्रिविमीय प्रतिबिंब बनाने के लिए इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, रूबी लेसर है, रूबी लेसर है, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है? रूबी लेसर है, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहने वाला है त्रिस्तरीय लेसर, त्रिस्तरीय लेसर इसका राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है आपके स्क्रीन पे, लेसर पुंज होता है, लेसर पुंज, ठीक है, लेसर पुंज होता है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा? लेसर पुंज होता है, राइट आंसर बताएंगे जल्दी से। तो देखेंगे ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर रहेगा उपयुक्त सभी। लेसर पुंज होता है, कला संबद्ध भी होता है, एक वर्णी भी होता है और एक दैशिक भी होता है। तो ऑप्शन नंबर सा हमारा दा हमारा राइट आंसर रहेगा उपयुक्त सभी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, लेसर के सिद्धांत का आविष्कार किया था, लेसर के सिद्धांत का आविष्कार किया था, किसने किया था? जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा, टाउन तथा सोलह सालों ने, टाउन तथा सालों ने किया था, ठीक है। इसका आविष्कार किसने किया था? टाउन तथा सालों ने किया था, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, परम ताप टी पर उत्तेजित ऊर्जा अवस्था E2 में परमाणुओं की संख्या N2 तथा मूल ऊर्जा अवस्था E1 में परमाणुओं की संख्या N1 की निष्पत्ति होती है। तो इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? राइट आंसर इसमें कौन सा रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो सभी बच्चे बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर दा, ठीक है, ई माइनस ब्रैकेट में E two minus E one upon K T, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर दा हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों, ऑप्शन नंबर दा हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, ट्यूनेबल, ट्यूनेबल लेजर है, ट्यूनेबल लेजर है, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है, ट्यूनेबल लेजर है, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे।
तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट रहेगा, रंजक लेसर, रंजक लेसर इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ऑप्शन नंबर सा रंजक लेसर इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, तरंग दैर्ध्य लैम्डा तथा कला संबद्ध लंबाई एल की किसी स्पेक्ट्रमी रेखा की अर्ध चौड़ाई डेल्टा लैम्डा बराबर है, डेल्टा लैम्डा बराबर है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर बाईस का राइट आंसर रहने वाला है, lambda square upon L, lambda square upon L इसका राइट राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है बच्चों। और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, स्वतः प्रवर्तित उत्सर्जन की प्रायिकता तथा उद्दीपित उत्सर्जन की प्रायिकता का अनुपात अनुक्रमानुपाती होता है। जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, बी थ्री, बी थ्री इसका राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर था, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा, बी थ्री ये हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है। तो इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था बच्चों ये, ठीक है। तो जल्दी से बताएंगे बच्चों, अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो बच्चों, अच्छी लगी हो तो जल्दी से लाइक करिएगा, शेयर करिएगा बच्चों। और बच्चों आपके लिए बता दें, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, हमारे चैनल से पहली बार जुड़े हैं, तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारे आने वाली वीडियोस एंड नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है। अब बच्चों जल्द ही, बहुत जल्द ही हम अपना एक ऐप लॉन्च करने वाले हैं, ठीक है। उस ऐप के बारे में हम आपके लिए बता दें, उस ऐप में हम सारी पीडीएफ्स पीडीएफ्स डालने वाले हैं, ठीक है, सारी वीडियोस डालने वाले हैं, और आप उस ऐप से पढ़ सकते हैं। उस ऐप का जो है लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, ठीक है। उस ऐप का लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहां से आप लिंक पर क्लिक करके Play Store से उसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। और बच्चों अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो बच्चों हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, आपको वहां से पीडीएफ मिल जाएगी, आप वहां से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं बच्चों, ठीक है बच्चों। तो जय हिंद बच्चों, मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।